जिस तरीके से UGC यानि University Grant Commission National Eligibility Test यानि NET का Examination conduct करती है जिसको qualify करने के बाद आप इंडिया में, all over India में कहीं पर भी किसी भी University में as an Assistant Professor के लिए eligible होते हैं और साथी साथ अगर आप PhD करना चाहते हैं तो उसको qualify UGC NET का Examination आपको qualify करने के बाद वहाँ पर आप जो है Assistant Professor की तरह जो है किसी भी University या College में आप अप्लाई करते हैं उसके लिए eligible हो जाते हैं तो उसी तरीके से गुजरात State में जो Universities हैं या फिर जो colleges हैं वहाँ पर अगर आपको as a Assistant Professor work करना है तो उसके लिए आपको जी सेट आने की गुजरात State Eligibility Test क्वालिफाई करना होता है UGC NET Examination क्वालिफाई करने वाले भी वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं लेकिन अगर आप जो है UGC NET क्वालिफाई नहीं किये हैं तो आप गुजरात State Eligibility Test एक्जामिनेशन की डेट यहां पर आप देख सकते हैं कि Sunday 1st December 2024 को जी से 2024 कंडट कराया जाएगा तो कब से कब तक आप अपना जो एप्लिकेशन कर सकते हैं एक्जामिनेशन पैटन क्या है वो सारी डेटेल हम यहां पर चेक करेंगे फीस क्या है वो सभी चीज़े हम यहां पर देखते हैं तो सबसे पहले हम इंपॉर्टेंट जो है डेट्स की बात कर लें तो यहां पर सबसे पहले आपको फीस सब्मिट करने हैं उसके बाद फिर आपको registration करना होगा तो ये दोनों ही काम आपको 21 अगर्स 24 से 16 सितंबर 24 के बीच में कर लेना है उसके बाद फिर यहाँ पर आप देखें डेट आफ एक्जामनेशन तो संडे 1 दिसंबर 2024 को एक्जामनेशन जो है जी से 2024 कंडट कराया जाएगा duration of exam की बात करें तो similarly यहाँ पर 3 hour का examination होगा 9.30 से 12.30 के बीच में जो है पेपर कंडट कराया जाएगा तो यहाँ पर भी UGC NET की दरगार दो पेपर होते हैं पेपर 1 और पेपर 2 पेपर 1 जो है वो research और teaching से related होता है तो पेपर 1 एक घंटे का होगा सारे 9 से सारे 10 और वही पर पेपर 2 जो है वो दो घंटे का होगा सारे 10 से 12 तीन गंटे के अंदर आपका यह दुनों पेपर कंडट करा लिएगा यहाँ पर पेपर में गैप नहीं है paper वो paper 2 के बीच में gap नहीं है साड़े ना उससे साड़े 10 में paper 1 साड़े 10 से साड़े 12 के बीच में paper 2 जो है conduct करा जाएगा तो gujarat set.ac.in इस website पर आपको जाना होगा वही पर आपको ये जो है fees submit करके online registration complete करना होगा वही पर आपको result भी डिकलेर होगा पर आपका admit card भी आएगा यहाँ पर जो examination होता है Gset यह जो है offline board में होगा और आपको OMR sheet मिलेगी और उसी में जो है आपको circle करने होंगे correct answer जो है वहाँ पर आपको select करके यहाँ पर reservation policy आपको ध्यान रखनी है कि अगर आप गुजरात state से हैं और आप वहाँ के SCST या फिर EWS category में आते हैं तो फिर आपको जो वहाँ पर benefit मिलेगा नहीं तो फिर आपको other state के हैं अगर आप other state के हैं और गुजरात Gset के लिए apply कर रहे हैं तो वहाँ पर आप जो है general category में ही unreserved category में ही आपको भरना होगा clear तो यह आपको ध्यान रखना है कि आपको वहाँ पर अगर other state के हैं तो आपको गुजरात में आपको reservation का benefit नहीं मिलेगा गुजरात state eligibility test के जो certificate है वो e-certificate ही provide कि जाएंगे जैसा कि UGC net में होता है तो e-certificate होगा hard copy में आपको वहाँ पर provide नहीं की जाएगी साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो application form है वो आपको समहाल के रखना है और admit card भी समहाल के रखना है अगर आप qualify हो जाते हैं तो उसके बाद जब भी आप कहीं पर apply करेंगे college में, university में तो वहाँ पर verification के लिए वो दोनों ही चीज़े मागी जा सकती है और इसको online application को आपको भेजना नहीं है कहीं पर भी आपको समहाल के रखना है अपने पास ही online e-certificate जो है वहाँ पर आपको मिलेगा वो भी आपको अपने पास समहाल के रखना होगा यहाँ पर हम बात करने कि कितना percentage होना चाहिए तो सबसे पहले हम देखें कि किसकी subject में होता है तो जी सेट जो है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं पोस्ट्रेशन में अगर आपने mathematical science लिया है तो physical science के लिए दो chemical science के लिए तीन total 33 subject है जिसके लिए जो है यहाँ पर जी सेट कंड़ राया जाता है तो यहाँ पर education के लिए paper code 13 है इसी तरह के से law जो है यहाँ पर commerce है तो English औगुजराती दोनों language में होगा इंग्लिस गुजराती, Commerce भी दोनों लगा जो को Management आप देखें तो सिर्फ इंग्लिस में आगा ये गुजराती में नहीं है तो यहाँ पर आपको बताय सद्धेए और काू जो के हिंधी में होगा काू differently able जो candidate होते हैं उनके लिए होगा 100 plus bank charges तो यह जो है फीस है अगर आप general, generally, WSEA फिर SEBC आनि OBC non-crimidier से आते हैं गुजरात इस्टेट के हैं तो 900 रुपए आपको plus bank charge आपको देना होगा CST, 3rd जंजर 700, PWD के लिए 100 रुपए यहाँ पर आपको submit करना होगा clear online payment होगा यहाँ पर आपको यह चीज ध्यान रखनी है तो आपको जो है website पर जाकर वहाँ पर apply करना होगा condition of eligibility, only those candidates are eligible to appear in the G-set who have completed our studying in the final year of UGC specified master degree in a subject of G-set तो जो 33 subject है जिसमें G-set conduct कर जा रहा है अगर उनसे आप master degree complete कर रहे हैं, final year में है या फिर complete कर चुके हैं तो आप यहाँ पर apply कर सकते हैं reservation policy का benefit उने को मिलेगा जो गुज़ात state से है the candidate of other state other than गुज़ात state belonging to reserved category shall be treated as general category candidate तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है clear तो post graduate आपने कर लिया है या फिर आप जो है final year में हैं तो आप यहाँ पर apply कर सकते हैं general unreserved या फिर general EWS candidate हुँ है secured at least 55% marks without rounding off याने कि 54.9 और 54.5 है यह नहीं 55 या फिर उससे जादा है in master degree और equivalent examination तो वो जो है यहाँ पर apply कर सकते हैं clear वो are reasonable for G-set वहीं पर जो SC, ST, physically disabled है या फिर third gender category के candidate है उनको 5% का relaxation तो 50% marks उनके master degree में होने चाहिए तो फिर जो है वो apply कर सकते हैं तो general unreserved या फिर general EWS category से हैं तो आपके 55% marks होने चाहिए without rounding off वहीं पर अगर आप reserve category से हैं गुजात state के reserve category है OBC, SC, ST, PWD, third gender तो उनको 50% marks होना चाहिए PG में तो वो जो है यहाँ पर इसके लिए apply कर सकते हैं clear तो यहाँ पर आपको यह चीज़ ध्यान रखनी है वो final year के candidate है तो उनको भी यह criteria fulfill करना होगा जैसे उनका result आता तो यह चीज eligibility automatically cancel हो जाएगी clear यहाँ पर एक चीज़ और है कि एक candidate who has already qualified G-set in a subject will not be allowed to appear again for G-set in the same subject याने कि अगर सपोस करें कि आपने management से G-set गुजात state eligibility test qualify कर लिया है तो आप दुबार से उस subject में qualify नहीं कर सकते हैं दुबार से उस subject के लिए आप apply नहीं कर सकते हैं कि किसी और subject के लिए अगर आप पाया जाते हैं तो आपके candidates cancel कर दिया जाएगा age limit की बात करें तो there is no अपर age limit apply in G-set for executive for assistant professor तो assistant professor के लिए यहाँ पर कोई भी age limit का criteria नहीं है आप किसी भी age के हो आप apply कर सकते हैं अगर आप जो education qualification है यानि कि आपने PG कर रखा है और आप जो required percentage है वो आपने हासिल क रखा है अपने PG course में तो G-set examination दो paper में होंगे यहाँ पर पहला paper 100 marks का होगा 50 questions होंगे ठेक है compulsory paper है वहीं पर दूसरा paper 200 marks का होगा handed question होंगे वो भी compulsory है यानि कि आप सिर्फ paper 1 देके आ रहे हैं या फिर सिर्फ paper 2 देके आ रहे हैं तो आपका candidates है cancelled हो जाएगा आपको दोनों ही paper देना जरूरी है तीन घंटे का paper होगा साड़े नव से साड़े बारा के बीच में पहला paper साड़े नव से साड़े दस साड़े बारा के बीच में conduct कर जाएगा पहला paper जो है वहाँ पर teaching research aptitude इस से related questions वहाँ पर आप से पूछे जाएंगे reasoning ability comprehension ठीक है divergent thinking इन सब से related questions होगे वही पर paper 2 जो है वो subject specific होगा यानि कि आपने जो भी subject सूच किया होगा सबसक्री management आपने चूज किया है तो management related commerce है तो commerce related questions वहाँ पर आप से पूछे जाएंगे paper 2 में paper 1, paper 2 दोनों ही देना जरूरी है और OMR based examination होगा यानि कि offline board में होगा कोई भी negative marking नहीं है there is no negative marking for incorrect answer आपने कोई गलत question का answer दे दिया है आपने question का गलत answer दे दिया है तो उसके लिए कोई भी negative marking नहीं कि जाएगी minus marking नहीं होगी उसका number 0 ही मिलेगा वहाँ पर number जो मिला है उसमें से कार्ट नहीं लिया जाएगा clear तो यह चीज आपको देहां रखना है वही पर जो visually handicapped हैं उनको 20 minutes वहा जो है यहाँ पर जी सेट यानि गुज़ाद state eligibility test का syllabus होका clear तो यहाँ पर result का declaration पर ध्याँ रखना है कि ऐसे candidate जोनों ने paper on paper to दोनों ही qualify किया और minimum 40% aggregate mark है यानि paper on paper to दोनों मिला कर उनके कम से कम 40% marks हैं तो ही वो qualify माने जाएंगे तब उनका merit में आने के chances बनेंगे वहीं पर जो reserved category से हैं उनको 35% ही में लाना है aggregate यानि कि ऐसे अगर आप general unreserved general EWS category से हैं और आपका paper on paper to दोनों मिला के 40% आ गया है तो आप हो सकता है कि आप 6% जो होता है top 6% को ही qualify किया जाता है तो उसमें आपका नाम आ सकता है वहीं पर अगर reserved category है तो कम से कम 35% तो लाना होगा तब जो है वो qualify के category में आ सकते हैं clear तो top 6% जो student पर उनको qualify किया जाता है उनको eligible किया जाता है तो top 6% में आने के लिए कम से कम आपका 40% या फिर 30% marks होना चाहिए paper on paper to के मिला कर तभी आपको consider किया जाएगा नहीं तो considering नहीं किया जाएगा कि आप eligible है या फिर नहीं eligible है clear तो apply करन है वहाँ पर सबसे पहले payment करना है फिर registration करना है वाकी formalities वहाँ पर आपको पूरी करनी पड़ेंगे fees की बात हमने कर ली 900 700 और 100 rupees है डेट जो है 21 अगस्ट 2024 से registration होना स्टार्ट हो चुका है यहाँ पर offline mode में examination होगा other state के candidate भी जो है apply कर सकते हैं यहाँ पर 21 अगस्ट से 16 सितम 24 के बीच में registration कर लेना है एक दिसंबर एक दिसंबर 24 को संडे को इसका examination conduct करा जाएगा साड़े ना उसे साड़े वारा के बीच में admit card website पर आएगी आपको जो website continuous basis पर चेक करना है जो भी changes होंगे जो भी update होगा वो सारा का सारा आपको website पर मिल जाएगा तो आपको गुजरा सेट.ac.in की website पर आना है तो यह गुजरात इस्टेट इस्विल्टी टेस्ट फॉर असिस्टेंट प्रोवेजर की website है तो यहाँ पर आएंगे तो आप देखेंगे सबसे पहले इस्टेपॉन है पे एक्जामनेशन फी उसके बाद एक्जामनेशन फीपे करने के बाद आपक से 16 सितंबर के बीच में आपको कंप्लीट करना है तो पे एक्जामनेशन क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दूसरा पेज ओपन होगा जहां पर आप देखेंगे कि आपको पहले अपना नाम बर्थ डेट एमेल मुबाइल नंबर सब्जेक्ट आपको चूप करना है जिस इस तरीके से जो है आप रेजिस्टेशन पहले पेमेंट करके फिर रेजिस्टेशन कर सकते हैं जी से 2024 एक्जामनेशन के लिए जो की 1 दिसंबर 2024 को कंड़ट कराया जाएगा विश्व ओल देवेश्ट कीप वाचिंग